हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 8 का गणित का मॉडल सेट 1 देखेंगे जो jacpur के द्वारा तैयार किया जा रहा है। आज के इस वीडियो में देखिए सबसे पहला सवाल काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम को लेकर के। तो यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटी के बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आज की इस वीडियो में पहला सवाल आप लोग देख पा रहे हो कि यदि ए बी एक त्रिभुज का फिगर दिया है और आपसे कह रहा है ये जो ए से बी की लंबाई है वो 6 सेंटीमीटर है और बी से सी की लंबाई 8 सेंटीमीटर है, तो ए सी को ज्ञात करना है, यानी ए से सी की लंबाई आपको ज्ञात करना है। आपको इसके पहले भी एक जानकारी मैं दे दूं कि इसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में कर्ण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कर्ण बोलते हैं। इसको हम लोग लंब बोलते हैं और इसको हम लोग आधार बोलते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो फॉर्मूला लगेगा वो पाइथागोरस प्रमेय से लगेगा, ठीक है। क्या होता है पाइथागोरस प्रमेय, वो देखिए क्या होता है। हम लोग निकालेंगे क्या, सबसे पहले चूंकि होता है फॉर्मूला हमारा कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, क्या होता है, लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर। तो ये हो गया फॉर्मूला, ठीक है। क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया, ठीक है ना। इसको आप लोग अच्छे से रट लेना, इसको क्या कर लेना बाबू, अच्छे से रट लेना। ये फॉर्मूला आपका जीवन भर साथ निभाने वाला है, यानी आपके Class 8 में, क्लास 9 में, क्लास टेंथ में, क्लास 11 में, क्लास 12 में कभी पीछा नहीं छोड़ेगा। ये फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी कि इस वाले को निकालेंगे तो लंब का स्क्वायर करेंगे जोड़ आधार का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। लेकिन क्या ये इस फॉर्मूला पे बन जाएगा? नहीं बनेगा बाबू, नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है, लेकिन हमें निकालना क्या है बाबू, कर्ण निकालना है। तो जैसे ही हम लोग इस स्क्वायर को हटाएंगे, सिर्फ कर्ण लिखेंगे, तो इस तरफ रूट चढ़ जाएगा और अंदर में क्या है आपका, लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, ठीक है भाई। इतना हो जाने के बाद फिर आपको लिखना होगा कर्ण बराबर रूट अंडर लंब कितना है भाई, 6, तो लिख दो 6 का स्क्वायर प्लस, सॉरी दिख नहीं रहा आप लोगों को, 6 का स्क्वायर, आधार कितना है बाबू, 8 का स्क्वायर। फिर आप लिख लो एक बार, कर्ण बराबर हो जाएगा छः छह के छत्तीस और आठ अठी चौंसठ, ठीक है। यानी कर्ण बराबर हो गया आपका, क्या हो गया, दोनों को जोड़ो, छः चार दस का जीरो, छः तीन नौ और एक दस, एक सौ जो हो गया रूट के अंडर। अगर हम इस रूट की बात करें तो इसको हम लोग लिख सकते हैं दस गुना दस, क्या लिख सकते हैं, दस गुना दस लिख सकते हैं ना। देखो अब या तो आप 100 लिखो या तो आप दस गुना दस लिखो, कोई अंतर नहीं होने वाला है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। अब आप लोग दो दस का एक दस लिख सकते हो, सेंटीमीटर में था तो आप सेंटीमीटर लिख देना, यानी कि जो कर्ण निकल कर आया कितना निकल कर आया, 10 सेंटीमीटर, और यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों को। चलिए एक दूसरा सवाल भी ले लेते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए।
यदि AC बराबर तेरह सेंटीमीटर है, BC बराबर पाँच सेंटीमीटर है, तो AB निकालना है। इस बार कुछ उल्टा हो रहा है, ध्यान देना। इस बार क्या हो रहा है, क्या क्या आपको दिया है। यदि AC तेरह सेंटीमीटर है, यानी कि ये A है, ये B है, ये C है, AC इस बार तेरह दे दिया है और BC जो है आपका कितना दिया है, पाँच सेंटीमीटर दे दिया है। निकालना क्या है आपका AB, इस बार AB निकालेंगे। तो आपको पता है कि जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, चूंकि होता है हमारा कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर जोड़ होता है आधार का स्क्वायर, ठीक है। लेकिन बाबू यहाँ पे हमें इस बार कर्ण नहीं निकालना है, हमें निकालना क्या है, लंब। तो इस वाले लंब को यदि हम निकालना चाहेंगे, लंब को हम इधर रखेंगे तो ये आधार कहाँ चला जाएगा, घूम करके इस तरफ आ जाएगा, जो कर्ण में जाकर क्या हो जाएगा, घट जाएगा, क्योंकि ये अगर प्लस में है तो बराबर के उधर जाने पर ये माइनस में हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे केवल और केवल लंब का स्क्वायर, ठीक है, यानी लंब का स्क्वायर बराबर हो जाएगा इस तरफ वाला जो पहले से होता है उसको पहले रखते हैं, कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर, क्या हो जाएगा, कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। इसके अलावा अगर किसी को पलटने में दिक्कत होता है तो आप लोग सिर्फ ये ध्यान रखना कि जब भी हम लोग कोई भी इन दोनों भुजा में अगर कोई भी एक को निकालेंगे ना, तो वह हमेशा कर्ण में बड़ी भुजा में घटता है, याद रखना। ये वाला बात जिसको याद रहेगा उससे कभी भी गलती नहीं होगी परीक्षा में, ठीक है। अब आप लोगों को क्या करना है, लंब का स्क्वायर तो निकालना नहीं है, आप लोगों को तो सिर्फ लंब निकालना है ना, तो लंब लिखेंगे, स्क्वायर हटा देंगे। जैसे स्क्वायर हटाएंगे इधर रूट चढ़ जाएगा, इधर हो जाएगा आपका कर्ण का स्क्वायर, ठीक है, माइनस आधार का स्क्वायर, ठीक है भाई, हो गया। अब देखो क्या करते हैं हम, कर्ण कितना है तेरह, तो तेरह का स्क्वायर लिख दो, माइनस आधार कितना है पाँच का स्क्वायर, ये हो जाएगा तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, ठीक है, माइनस पच्चीस, नौ में से पाँच जाएगा हो जाएगा चार, छः में से दो जाएगा हो जाएगा चार, एक बच गया, ये रूट चढ़ा दो। तो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस किसका हो जाता है, बारह गुना बारह, इसको हम लोग लिख सकते हैं बारह गुना बारह, यानी बारह गुना बारह का मतलब हो गया एक सौ चौवालीस। या तो आप या तो आप एक सौ चौवालीस बोलो या तो आप बारह गुना बारह बोलो, बात तो एक ही है ना, बात तो एक ही है ना, चाहे आप जो भी बोलो बात तो एक ही है। तो आप लोग क्या करना, अब यहाँ पर बारह गुना बारह की जगह में एक बारह लिखना, यानी कि दो पर एक बाहर आ जाता है। यहीं पर आपका जो लंब निकल कर आ गया, कितना आ गया बता दो सभी कोई, लंब आपका निकल कर आ गया बारह सेंटीमीटर, और ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में जरूर आया होगा आज का ये वीडियो, और अच्छा भी लग रहा होगा आप लोगों को पढ़ने में। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक किया करो, प्यारा प्यारा कमेंट किया करो एंड शेयर किया करो अपने दोस्तों को, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पे आ जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन में आपको क्या करना है, कुछ वैल्यू आपको दिया जाएगा, उसका आप लोगों को क्या करना है, मान ज्ञात करना है, ठीक है। क्या करेंगे, मान ज्ञात करेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर ए ले लेते हैं, आपको कह रहा है इक्कीस का क्यूब। इस इक्कीस का क्यूब का मतलब आप समझ रहे हो, इक्कीस का क्यूब का मतलब होता है आपको इक्कीस को तीन बार गुना करके लिख देना है। इक्कीस को तीन बार क्या करेंगे, गुना करके लिखेंगे। पहले आप इक्कीस को इक्कीस से गुना करना, जो आंसर आएगा उसको फिर इक्कीस से गुना कर देना, ठीक है। यानी टोटल आपका जो आंसर आ जाएगा नाइन टू सिक्स वन आ जाएगा, ओके। ये आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर बी पे आ जाते हैं। क्वेश्चन आप लोग गुना करके देख लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बी में कह रहा है बाईस का क्यूब, ठीक है। तो बाईस का क्यूब का मतलब हो गया इस बाईस को आप तीन बार गुना करो, ठीक है। यानी बाईस को बाईस से गुना करो, जितना आंसर आए उसको फिर बाईस से गुना करो। इतना जैसे ही आप करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन जीरो सिक्स फोर एट, ठीक है। ये आपका आंसर आने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगर हम सी की आप बात करें, पच्चीस का क्यूब आपको करने के लिए बोलेगा। पच्चीस का क्यूब का मतलब हो गया पच्चीस गुना पच्चीस फिर पच्चीस, ठीक है। पच्चीस को पच्चीस से गुना करोगे आ जाएगा छः सौ पच्चीस, और छः सौ पच्चीस को फिर से गुना कर देना, फिर आ जाएगा one five six two five, ठीक है। क्वेश्चन नंबर डी पे आते हैं, कह रहा है चालीस का क्यूब करके दिखाइए। तो चालीस का क्यूब का मतलब आप समझ रहे हो, चालीस का क्यूब का मतलब हो जाएगा इसको आप तीन बार गुना कर दो, चालीस गुना चालीस गुना चालीस। तो जैसे ही तीन बार गुना करोगे कितना आ जाएगा पता है? देखो इसका ना सबसे आसान तरीका बताते हैं। कै गो जीरो है बताओ, एक दो तीन गो जीरो है तो तीन गो जीरो दे देना, ठीक है। चार चौ, अब इसको करो, चार चौके सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ, चौंसठ हजार आंसर आ गया, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे यदि पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करना और शेयर करना। ग्रुप अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पे लिंक मिल जाएगा आपको व्हाट्सएप ग्रुप का, या दिए गए नंबर पे भी आप कांटेक्ट करके आप अपने ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.